हेलो स्टुडेंट्स, आई टे एलेक्टर ग्यान योटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है आज मैं आप लोगों को हिंदी इंग्लिश एक्जाम का रिजल्ट के बारे में बताने जा रहा हूँ जो बिहार भी द्याल है परिछा समीति के दोरा पूर में एक कलेंडर जारी किया गया था उसके अनसार से मैं बता रहा हूँ चुकि यह एक जाम हुआ एक महिन भी चुका है अभी तक रिजल्ट नहीं आया है और यह रिजल्ट कव आएगा रिजल्ट आने में और कितना दिन लएगा इन सब बातों के बारे में जो है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहा हूँ तो जड़ी आप मेरे चैनल में नए है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर बेर आइकन दवा दे ताकि आपको आइटेस रिलेटेड संपूर जानकाली मिल सके तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो और बताते हैं आपको इसके बारे में यहां देखिए यह आपको ए तो इससे तो यह असपस्ट हो रहा है कि आपका रिजल्ट जो है जून महीने में जारी किया जाएगा लेकिन जून पूरा महीना है कब रिजल्ट जारी किया जाएगा यदि जून के अंत में अगर रिजल्ट जारी किया जाता है तो फिर आप सभी स्टुदेंट्स के लिए एक बहुत बड़ा दोखा है क्योंकि एक साल का बैक हो जाएगा आपका इंटर कर रहे हैं उसका के वर एक ही उद्यश है कि ग्रेजुसर में एनमिशन लेना बाकि इसका कोई बेनिफिट नहीं है हमारा तो यदि आपका अगर लेट से जारी होता है तो आप और लेटी एक साल जो है बैक हो जाएगे तो इसलिए आप लोगों को जो है इसमें कुछ मेहनत करने क्या वैसकता होगा कि रिजल्ट जल्दी से जारी कर दिया जाए ऐसे हमें उमीद है कि यह रिजल्ट जो है जून फस्ट वीक में जारी कर दिया जाएगा क्योंकि मैक्सिमम जो है काम काम हो सकता है तो हमें उमीद है कि जून फस्ट वीक में लाश्ट तक यह स्टार्टिंग में जो है आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा आप लोग जो हो सके तो ट्वीटर पर में जो है तो रहा आप इस चीज को ट्रेंड कराए कि आई टेय से जो भासा परिछा दे तो हमें उमीद है कि आप लोगों को जो है इस संबंद में जो आपके मन में प्रस्ण है उसका जो है अनसर मिल गया होगा रिजल्ट जारी होने के बाद नए वीडियो के साथ आपसे रूबरू होंगे तब तक खेल लिए धन्यवाद